नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ अठारह, संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया। ये शीर्षक है और ये जो लाइन है वो धनराज पिल्ले के द्वारा कही गई है। धनराज पिल्ले कौन है, पहले ये जानना हमें ज़रूरी है। तो धनराज पिल्ले हमारे प्रसिद्ध हॉकी के खिलाड़ी हैं, ठीक है। और तुनक मिजाज का अर्थ हम देख लेते हैं। तुनक मिजाज का अर्थ होता है कि तुरंत गुस्सा आ जाना, बात बात पे गुस्सा आ जाना। तो संघर्ष के कारण धनराज पिल्ले कैसे हो गए थे, तुनक मिजाज हो गए थे। वे अपने बारे में ये लाइन इन्होंने कही है। आइए पढ़ना शुरू करते हैं। हॉकी के सुप्रसिद्ध खिलाड़ी धनराज पिल्ले जब 35 वर्ष के हो गए, उनका एक साक्षात्कार विनीता पांडे ने लिया था। इस साक्षात्कार का संपादित अंश यहाँ दिया जा रहा है। धनराज पिल्ले का साक्षात्कार का यहाँ पे विनीता पांडे के द्वारा लिया गया है। साक्षात्कार का अर्थ है इंटरव्यू, इंग्लिश में हम उन्हें क्या कहते हैं, इंटरव्यू कहते हैं। तो आपको पता होगा कि कई बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ होती हैं जिनका इंटरव्यू लेने पहुँचते हैं पत्रकार लोग और उसे संपादित करते हैं या फिर उसे पेपर में छापते हैं। तो यहाँ पे धनराज पिल्ले एक महान खिलाड़ी हैं, तो उनका इंटरव्यू लेने विनीता पांडे यहाँ पहुँची हैं, तो उसका कुछ अंश दिया हुआ है। यहाँ आके हम देखते हैं क्या है। यहाँ पे विनीता पांडे और धनराज पिल्ले के बीच में ये बातें हो रही हैं। अब विनीता जी सवाल पूछती हैं और धनराज पिल्ले उन सवालों का जवाब देते हैं। तो विनीता जी यहाँ पूछती हैं, खिड़की पुणे की तंग गलियों से लेकर मुंबई के हीरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स तक आपका फिर बहुत लंबा और कष्ट साध्य रहा है, यह उस सफ़र के बारे में कुछ बताएं। ये कहते हैं कि पहले आप पुणे की तंग गलियों में रहते थे और अब आप रह रहे हैं हीरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स में, तो यहाँ तक आप कैसे पहुँचे इस बारे में आप बताएं। तो धनराज पिल्ले यहाँ कहते हैं कि बचपन जो उनका था वो मुश्किलों से भरा हुआ था, वह बहुत गरीब थे और उनके बड़े भाई हॉकी खेलते थे, दोनों भाई जो उनके बड़े थे वो हॉकी खेलते थे और उन्हीं के चलते इनका भी हॉकी खेलने का शौक़ जागा। पर उनके पास क्या थी, हॉकी स्टिक खरीदने की हैसियत भी नहीं थी, इतने पैसे नहीं थे कि वे हॉकी स्टिक खरीद सकें और साथियों से उधार मांगकर वे हॉकी खेला करते थे। उन्हें वह वो कहते हैं कि वह मुझे तभी मिलती जब वे खेल चुके होते, जब उनके मित्र हॉकी खेल चुके होते तब हॉकी स्टिक खाली होती थी और उन्हें हॉकी स्टिक खेलने को मिलती थी। देख रहे हैं आप कि कितनी गरीबी में उन्होंने हॉकी खेला है। इसके लिए बहुत धीरज के साथ अपनी बारी का इंतज़ार करना पड़ता था और धीरज मतलब धैर्य बनाए रखते थे, वो अपनी बारी का इंतज़ार करते थे कि वो उनके दोस्त खेल लें, उसके बाद वे अपने हॉकी स्टिक जब उन्हें मिले, उनकी दी हुई हॉकी स्टिक उनके दोस्त जो देते थे, तब वे खेल पाएँगे। जब मेरे बड़े भाई को भारतीय कैंप के लिए चुना गया, तब मुझे पहली हॉकी स्टिक मिली। उनके भाई को जब भारतीय कैंप के लिए, हॉकी के भारतीय कैंप के लिए जब उनके भाई को चुना गया था, तब उनको पहली हॉकी स्टिक मिली थी। उसने मुझे अपनी पुरानी स्टिक दे दी, वह नई तो नहीं थी लेकिन मेरे लिए बहुत कीमती थी क्योंकि वह मेरी अपनी थी। उन्हें वो भी पहली हॉकी स्टिक कब मिली? उनकी पुरानी, अपने भाई की पुरानी हॉकी स्टिक थी, वह उन्हें मिली। वो बोले वो नई तो नहीं थी, फिर भी मेरे लिए वो बहुत काम की चीज़ थी। आ, मैंने अपनी जूनियर राष्ट्रीय हॉकी सन 1985 में मणिपुर में खेली। पहली बार उन्होंने राष्ट्रीय हॉकी कब खेली? जूनियर राष्ट्रीय हॉकी 1985 में मणिपुर में खेली थी। तब वे सिर्फ 16 साल के थे, दुबले पतले और छोटे बच्चे जैसा चेहरा था। अपनी दुबली पतली कद काठी के बावजूद मेरा ऐसा दबदबा था कि मुझसे भिड़ने की कोशिश आ, कोई नहीं करता था। मैं बहुत जुझारू था, मैदान में भी और मैदान से बाहर भी। क्या कहते हैं कि पतला दुबले थे, लेकिन उनकी खेलने की कला इतनी अच्छी थी कि कोई भी उनसे जल्दी भिड़ना नहीं चाहता था। तो 1986 में सीनियर टीम में उन्हें डाल दिया गया और मैं बोरिया बिस्तर बांधकर कहाँ चल गया? मुंबई। धनराज पिल्ले कहते हैं कि 1986 में जब उन्हें सीनियर टीम में डाला गया, तब बोरिया बिस्तर बांधना मतलब अपना सामान वामान लेके वो मुंबई चल दिए। और उस साल उनके बड़े भाई जो थे रमेश, मुंबई लीग में वो बेहतरीन बेहतरीन वे खेल रहे थे और बेहतरीन खेल खेला, हमने खूब धूम मचाई। क्या किया उन्होंने? उनके बड़े भाई और उन्होंने क्या किया? बेहतरीन मतलब बहुत अच्छा खेला और उनकी धूम मच गई। इसी के चलते मेरे अंदर एक ओलंपिक 1988 में जो हुआ के लिए नेशनल कैंप में बुलावा ज़रूर आएगा, पर नहीं आया। उनकी उम्मीद थी, वे इतना अच्छा खेले थे कि उन्हें उम्मीद थी कि ओलंपिक जो था उसमें 1988 में जो ओलंपिक खेला गया था नेशनल, उसके नेशनल कैंप में उन्हें बुलाया जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ और उनका नाम संतावन खिलाड़ियों की लिस्ट में भी नहीं था और उन्हें बड़ी मायूसी हुई। मगर एक साल के बाद ओलंपियन एशिया के कैंप के लिए उन्हें चुन लिया गया। तब से लेकर आज तक, जब तक ये इंटरव्यू लिया गया है, तब तक उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा, अर्थात वे लगातार सफलता हासिल करते गए करते गए और आगे बढ़ते गए। अब विनीता जी पूछती हैं कि आपका विद्यार्थी जीवन कैसा रहा?
अपने स्कूल के दिनों से आपकी किस प्रकार की यादें जुड़े हैं? क्या पूछती हैं कि विद्यार्थी जीवन के बारे में बताइए, स्कूल के दिनों के बारे में बताइए। धनराज पिल्ले कहते हैं कि वे पढ़ने में एकदम फिसड्डी थे, मतलब तेज़ नहीं थे, उन्हें पढ़ने में मन नहीं लगता ज़्यादा, लेकिन किसी तरह वे दसवीं तक पहुँचे, मगर उसके आगे तो मामला बहुत कठिन था, मतलब उन्हें बहुत कठिन लग रहा था उसके आगे पढ़ना। एक बात कहूँ, अगर मैं हॉकी खिलाड़ी ना होता तो शायद एक चपरासी की नौकरी भी मुझे न मिलती। आज मैं बैचलर ऑफ साइंस या आर्ट्स भले ही न हूँ, पर गर्व से कह सकता हूँ कि मैं बैचलर ऑफ हॉकी हूँ। हंसते हुए ही वे कहते हैं कि इसका तात्पर्य है कि वे पढ़ने में तो उन्हें रुचि थी नहीं, अगर वे हॉकी खेल में आगे नहीं आते तो उन्हें कोई भी चपरासी की नौकरी भी नहीं देता, क्योंकि वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। और मेरी शादी के लिए आप मुझे मास्टर ऑफ हॉकी कह सकते हैं। क्या कहते हैं कि शादी के लिए आप मुझे मास्टर ऑफ हॉकी कह सकते हैं। विनीता कहती हैं, आप इतने तुनक मिजाज क्यों हैं? कभी कभी आप आक्रामक भी हो जाते हैं। आक्रामक मतलब किसी पे हमला कर देना, ऐसे गुस्सा हाथ वाथ उठा देना, किसी पे झल्ला जाना। तो इस बारे में कहते हैं कि इसका संबंध मेरे बचपन से जुड़ा हुआ है। मैं हमेशा से ही अपने आप को बहुत असुरक्षित महसूस करता था। मैंने अपनी माँ को देखा है कि उन्हें हमारे पालन पोषण में कितना संघर्ष करना पड़ा है। मेरी तुनक मिजाजी के पीछे कई वजहें हैं, लेकिन मैं बिना लाग लपेट वाला आदमी हूँ। बिना लाग लपेट मतलब यहाँ झूठ बोल दिया, उस दूसरे से किसी प्रकार की बातें कर ली, यहाँ हंसी मजाक कर लिया, वैसे आदमी नहीं है, ये सीधे साधे आदमी हैं। और वे आ, मन में जो आता है वो सीधे सीधे कह डालते हैं और इसके का के लिए इसलिए उन्हें कई बार पछतावा भी होता है, क्योंकि वो मन की बातें कि हर किसी को ऐसे ही बता देते हैं तो लोग उनका फ़ायदा उठाते हैं। और मुझसे अपना गुस्सा रोका नहीं जाता, दूसरे लोगों को भी मुझे उकसाने में मज़ा आता है। क्या करते हैं, दूसरे लोग जानते हैं कि उसे तुरंत गुस्सा आ जाएगा तो उसे उकसाने लगते हैं। मुझे ज़िंदगी में हर छोटी बड़ी चीज़ के लिए जूझना पड़ा, जिससे मैं चिड़चिड़ा हो गया। साथ ही साथ मैं बहुत भावुक इंसान भी हूँ। मैं किसी को तकलीफ़ में नहीं देख सकता। मैं अपने दोस्तों और अपने परिवार की बहुत कद्र करता हूँ। मुझसे अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगने में कोई आ, मुझे अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगने में कोई शर्म महसूस नहीं होती। वे क्या, जिस प्रकार यहाँ आप देख रहे हैं कि उन्होंने कहा कि मुझे हर एक छोटी छोटी ज़रूरतों के लिए बचपन से जूझना पड़ा है, कोई भी चीज़ उन्हें आसानी से नहीं मिली क्योंकि वे इतने संपन्न परिवार के नहीं थे, इसलिए वे तुनक मिजाज भी हो गए थे। और वे अपनी एक, अपना एक गुण बताते हैं कि अगर मुझसे गलती हो गई तो अब मुझे किसी से माफ़ी मांगने में कोई शर्म महसूस नहीं होती। आपके परिवार की आपके लिए क्या अहमियत है? बोलते हैं कि आपके परिवार आपके लिए क्या अहमियत रखते हैं।
मतलब आपके परिवार का आपके जीवन में क्या महत्व है, आप अपनी परिवार को कितना महत्व अहमियत देते हैं। सबसे अधिक प्रेरणा मुझे अपनी माँ से मिली है और उन्होंने हम सब भाई बहनों में अच्छे संस्कार डालने की कोशिश की। मैं उनके सबसे नज़दीक हूँ। मैं चाहे भारत में रहूँ या विदेश में, रोज़ रात में सोने से पहले माँ से ज़रूर बात करता हूँ। मेरी माँ ने मुझे अपनी प्रसिद्धि को विनम्रता के साथ संभालने की सीख दी है। अर्थात उन्हें सिखाया है कि अगर आप भले ही खूब प्रसिद्ध हो गए, लेकिन उन्हें नम्रता विनम्रता के साथ ही संभालें। उन उसके लिए आपके मन में घमंड नहीं आना चाहिए कि आप इतने प्रसिद्ध हो चुके हैं। मेरे सब मेरी सबसे बड़ी भाभी कविता भी मेरे लिए माँ की तरह है और प्रेरणा स्रोत रही हैं। अपनी माँ और अपनी सबसे बड़ी भाभी को वे प्रेरणा स्रोत बता रहे हैं, जिनसे उन्हें प्रेरणा मिलती है। अगला प्रश्न पूछती हैं विनीता जी कि आपने सबसे पहले कृत्रिम घास एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी कब खेली? आपने देखा होगा कि जो हरी हरी घास ऐसे प्लेग्राउंड में लगा हुआ रहता है, एकदम मखमली घास, उसको यहाँ पे कहा गया है कृत्रिम घास एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी कब खेली थी? धनराज जी कहते हैं, जब वे राष्ट्रीय खेलों में भाग लेने के लिए 1988 में दिल्ली आए थे, तब उन्होंने ऐसी घास पर पहली बार हॉकी खेली थी। और मुझे याद है कि किस तरह सोमैया और जोक्विम हारवाल्हो मुझे एक कोने में ले जाकर कृत्रिम घास पर खेलने की गुर सिखाते थे। ये जो खिलाड़ी हैं सोमैया और जोक्विम कार्वाल्हो, उन्हें कृत्रिम घास पर खेलने के लिए बताते थे, क्योंकि अगर आप उसमें सावधानी से न दौड़े तो आपका पैर भी फिसल सकता है। जब वे बताने में लगे हुए थे, मैं झुक झुक कर उस मैदान के घास को छू रहा था। क्या कर रहे थे वो? उस घास को पहली बार देखे थे तो वो छू रहे थे और उन्हें विश्वास है कि विज्ञान इस विश्वास ही नहीं हो रहा था कि विज्ञान इस तरह भी तरक्की कर सकती है जिससे कृत्रिम घास उगाई जा सके। इस प्रकार आपने देखा कि कई प्रकार की क्या थे उनके पास ऐसी चीज़ें थी जो उन्होंने देखा नहीं था, कभी सुना नहीं था और उन वे जीवन में आगे बढ़ते गए और उन सब चीज़ों के बारे में जानते गए। अब अगला प्रश्न पूछती हैं विनीता जी कि हर युवक का यह सपना होता है कि उसके पास एक कार हो। आपको अपनी पहली कार कब मिली थी? आपके पास कब आई थी पहली कार? तो कहते हैं कहते हैं कि उनकी जो पहली कार एक सेकेंड हैंड आर्मडा थी। आर्मडा एक कार का ब्रांड है। तो जो पह मुझ, मुझे मेरे पहले के एम्प्लॉयर ने दी थी और तब तक मैं काफ़ी नामी खिलाड़ी बन चुका था, मगर यह कोई ज़रूरत नहीं थी कि शोहरत पैसा साथ लाए। अर्थात जितना उन्हें शोहरत मिला था उतने पैसे उन्हें नहीं मिले थे। इतने इसके कहने का इनके कहने का अर्थ है। मैं तब भी मुंबई की लोकल ट्रेनों और बसों में ही सफ़र करता था, क्योंकि उनके पास टैक्सी चढ़ने की हैसियत नहीं थी। अर्थात वे प्रसिद्ध तो हो गए थे, लेकिन उन्हें उतने पैसे नहीं मिले थे जितनी प्रसिद्धि मिली थी।
कहते हैं कि मुझे याद है, एक बार किसी फोटोग्राफर ने एक भीड़ से भरे रेलवे स्टेशन पर मेरी तस्वीर खींचकर अगली सुबह अखबार में यह खबर छाप दी कि हॉकी का सितारा पिल्ले अभी भी मुंबई की लोकल ट्रेनों में सफ़र करता है। जब वे एक बार लोकल ट्रेन में सफ़र करने जा रहे थे तो ये अखबार वाला ने ये छाप दी थी। उस दिन महसूस किया उन्होंने कि मैं एक मशहूर मशहूर चेहरा बन चुका हूँ, मुझे लोकल ट्रेन में सफ़र करने से बचना चाहिए, लेकिन मैं कर ही क्या सकता। मैं जो भी थोड़ा कमाता उससे अपना परिवार चलाना पड़ता और धीरे धीरे जमा करके बहन की शादी की और अपनी माँ के लिए हर महीने पुणे पैसा भेजना शुरू कर दिया। अर्थात उनके पास अभी भी इतने पैसे नहीं थे जिनसे वे कार खरीद सकें, कार पर चढ़ के घूम सकें, टैक्सी से घूम सकें। आज मेरे पास एक फोर्ड आइकॉन है जिसे मैंने सन 2000 में ख़रीदा, मगर वह किसी कॉरपोरेट हाउस का दिया हुआ तोहफा नहीं, बल्कि मेरी मेहनत की गाढ़ी कमाई से खरीदी हुई है। फिर उन्होंने फोर्ड आइकॉन खरीदा अपनी मेहनत की कमाई से। अब विनीता जी पूछती हैं कि सफलता का आपके लिए क्या महत्व है? हॉकी को आपने इतना कुछ दिया, इसके बदले आपको क्या मिला? कुछ रुपये इनाम में मिले थे, मगर आज खिलाड़ियों को जितना मिलता है उसके मुकाबले पहले कुछ नहीं मिलता था। अर्थात आज के खिलाड़ियों को जितने पैसे मिलते हैं उस समय उसकी तुलना में उन्हें काफ़ी कम पैसे मिलते थे। और उनकी पहली ज़िम्मेदारी थी आर्थिक तंगी दूर करना अपने परिवार को और सबसे सबको बेहतर ज़िंदगी देना, क्योंकि आर्थिक रूप से भी कमज़ोर थे। विदेश में जाकर खेलने से जो कमाई हुई उससे उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में पुणे के भाऊ पाटिल रोड पर दो बेडरूम का एक छोटा सा फ्लैट खरीदा। पर घर छोटा ज़रूर था, पर हम सबके लिए काफ़ी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में महाराष्ट्र सरकार ने मुझे पवई में एक फ्लैट दिया। वह ऐसा घर है जिसे खरीदने की मेरी खुद की हैसियत कभी नहीं थी। उन्हें सरकार के द्वारा गिफ्ट के तोहफे के तौर पे ये फ्लैट दिया गया। नीता जी पूछती हैं, सेलिब्रिटी के साथ एक ही मंच पर बैठना कैसा लगता है? बड़े बड़े लोगों के साथ आपको एक ही मंच पर बैठना कैसा लगता है? धनराज जी बोलते हैं कि बहुत अच्छा लगता है। जब हम राष्ट्रपति से मिले तब यह महसूस हुआ कि हम कितने खास हैं। हॉकी ही है जिसके चलते वह जगत जगह प्रतिष्ठा हर जगह प्रतिष्ठा मिली। धनराज जी कहते हैं कि हॉकी के कारण मुझे हर जगह प्रतिष्ठा मिली, नाम मिला। तो इस प्रकार आपने इस पाठ में देखा कि धनराज पिल्ले जो कि वह हॉकी के एक मशहूर खिलाड़ी हैं, प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, उन्होंने किस प्रकार जीवन में आर्थिक तंगी का सामना करते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाया, अपने खेल को आगे बढ़ाया। उनके पास खेलने के लिए हॉकी स्टिक भी नहीं होती थी। उन्होंने अपने दोस्तों के हॉकी स्टिक से कोशिश कर रोज़ रोज़ खेलने की प्रैक्टिस करते थे और उस प्रकार वे आगे बढ़े। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमें कभी भी हार नहीं मानना चाहिए, क्योंकि अगर हम आर्थिक रूप से अगर हम तंगी को झेल रहे हैं तो हमारे अंदर कुछ ऐसा गुण है जिसे हम आगे बढ़ सकते हैं, इस तंगी को दूर कर सकते हैं। तो इस प्रकार यह पाठ था आपका धनराज पिल्ले। अगले पाठ के साथ हम फिर मिलेंगे।